मुगल सराई पतना रेल रूट के डुम्राज स्टेशन के समीब ओवर हेड इलेक्रिकल वायर टूट जाने से रेल रूट घंटो बाधित रहा जिसके कारण पतना की तरफ से जाने वाले यात्रियों को काफी दिक्कतों का सामना करना पड़ा कई ट्रेनों को डाइवर्ट कर चलाई गई तो कई ट्रेने रद कर दी गई इस दोरान यात्रियों ने रेल प्रसासन पर आलोब लगाएगी रेल परिचालन क्यों बाधित है और कब तक सही हो जाएगा इसकी सूचना समय से नहीं मिल पा रही पटना करने वाला हूँ और पटना जाने वाला हूँ ट्रेने काफी देर से बिलम से चल लही है इसके कान बहुत ज्यादा परिचानी हो रही है अभी एक साथी जो पता चला कि ये बकसर के पास ट्रेक टूट गया इसके कान बारी परिचानी हो रही है जल से जल इसका समधान हो जाता तो हम लोगों परशानी कम हो जाती और एनांस्मेंट होना चाहिए इसका प्रोपर प्रोपर वे में सुचना है बगर देनी चाहिए क्योंकि अठार अठार गंटे लेट चल ले ये ट्रेन है वहीं उपी स्टेशन अधिक्षक मुगल सराय ने बताया कि काफी प्रयास के बाद ट्रेनों का परिचालन सुरू हो पाया है में लाइन दानापूर डिवीजन में डुम्राओं के पास OHE तार तूटा हुआ था OHE डिफेक्टिव था तूटा हुआ था उसके चलते गाड़ी बिलंब से जा रहे थी कुछ गाड़ियों को डाइवर्ट किया गया है कुछ को टर्मिनेट किया गया है यहां से